तो यहाँ पर हमें फाइव ऑर्डर के एलिमेंट्स बताने हैं, कितने होंगे Z fifteen direct product of Z five में। तो ऐसे कितने एलिमेंट होंगे जिनका ऑर्डर फाइव होगा। तो सबसे पहली बात, इसमें जो एलिमेंट होंगे वो ऑर्डर पेयर के होंगे इस तरह से, और इसका ऑर्डर हमें फाइव चाहिए। और direct product में ऑर्डर फाइव का मतलब हुआ इसका एलसीएम जो है ऑर्डर ए का और ऑर्डर बी का वो फाइव होना चाहिए, यानी कि ये जो एलसीएम है ये हमें फाइव लाना है। तो ऐसे कितने एलिमेंट्स होंगे जिनका एलसीएम फाइव आ सकता है। याद ये रखना है कि ए जो है वो आपका जेड फिफ्टीन से बिलोंग करना चाहिए और जो बी है वो जेड फाइव से बिलोंग करना चाहिए। तो एलसीएम फाइव किस किस केस में आ सकता है? एलसीएम फाइव के लिए आपके पास तीन पॉसिबिलिटी होंगी। जब आपका एलसीएम वन और फाइव का आए, या एलसीएम आपका फाइव वन का हो, या एलसीएम आपका फाइव फाइव का हो। इन दोनों को आप एक ही मत समझ लेना, क्योंकि यहाँ पर एलिमेंट्स जो हैं वो डिफरेंट डिफरेंट ग्रुप से आ रहे हैं, जैसे जेड फिफ्टीन और जेड फाइव दोनों में ही फाइव बिलोंग करता है। तो यहाँ पर अगर हमें ऑर्डर वन का एक एलिमेंट चाहिए या किसी भी ऑर्डर का, जेड एन में अगर हमें डी डी ऑर्डर का एलिमेंट चाहिए तो ऐसे कितने एलिमेंट होंगे? फाइव डी, जिनका ऑर्डर डी होगा। और कंडीशन है ये जो डी है ये एन को डिवाइड करना चाहिए, तो वन जो है फिफ्टीन को डिवाइड करता है तो वन ऑर्डर के कितने एलिमेंट मिलेंगे, यानी कि फाइव वन वन होता है, और फाइव फाइव जो है वो फाइव होता है, जब प्राइम होता है तो वो उसकी वैल्यू फाइव होती है। तो यहाँ से आपके फर्स्ट केस से आपके पहले में जिसका ऑर्डर वन होगा एक पॉसिबिलिटी होगी, और जिसके ऑर्डर फाइव होंगे उसकी फोर पॉसिबिलिटी होगी, यानी कि यहाँ से आपकी एक पॉसिबिलिटी आ गई है, सॉरी फोर पॉसिबिलिटी आ गई है। यहाँ से आपकी पहले केस में फाइव है यानी कि ऑर्डर फाइव, तो फोर एलिमेंट्स मिलेंगे, और सेकंड में वन है तो यानी कि फोर पॉसिबिलिटी आपकी यहाँ से मिलेगी, और यहाँ से फर्स्ट में फोर मिलेगा और सेकंड में फोर, यानी कि सिक्सटीन पॉसिबिलिटी। इन तीनों को अगर हम ऐड कर दें तो ट्वेंटी फोर ऐसे एलिमेंट होंगे जिनका ऑर्डर फाइव होगा। इस हिसाब से ऑप्शन बी करेक्ट होगा।